आज हम स्टार्ट करेंगे second chapter forms of business organisation. सबसे पहले ये समझेंगे कि forms of business organisation का मतलब क्या होता है, फिर कितने फॉर्म्स होते हैं बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के, हर एक फॉर्म का एडवांटेज, डिसएडवांटेज, फीचर, ये सारी चीज़ें इस चैप्टर में हम कवर करेंगे। आज जो इस वीडियो में हम टॉपिक कवर करने वाले हैं उस टॉपिक से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो इस वीडियो के लास्ट में हम डिस्कस करेंगे। So hello everyone, my name is Nancy Tehlani, let's start. सबसे पहले तो ये समझो कि forms of business organisation का मीनिंग क्या है। तो क्या होता है ना, हर बिजनेस अलग-अलग फॉर्म में होता है। जैसे कुछ बिजनेस लार्ज साइज़ पे होते हैं और कुछ बिजनेस स्मॉल साइज़ के होते हैं। कुछ बिजनेस में ज़्यादा वर्कर्स की नीड रहती है और कहीं पे कम से कम वर्कर्स की नीड रहती है। कहीं पे गवर्नमेंट का ज़्यादा रोल होता है और कहीं पे गवर्नमेंट का बिल्कुल भी रोल नहीं होता है या फिर कम रोल होता है। कुछ बिजनेस ऐसे होते हैं जहाँ पे लेबर्स, मतलब कुछ ऐसे होते हैं जो लेबर इंटेंसिव होते हैं, जहाँ पे लेबर्स का ज़्यादा यूज़ होता है, और कुछ ऐसे होते हैं जो कैपिटल इंटेंसिव होते हैं, मतलब मशीन्स वगैरह का ज़्यादा यूज़ होता है। तो मतलब ये है कि हर बिजनेस का फॉर्म अलग-अलग होता है, हर बिजनेस का साइज़, शेप, स्ट्रक्चर अलग होता है। बस इसी को कहा जाता है forms of business organisation. Now इस चैप्टर में हम पांच फॉर्म्स डिस्कस करने वाले हैं: sole proprietorship, Hindu undivided family business, partnership, joint stock company and cooperative society. ये टोटल पांच फॉर्म्स हम इस चैप्टर में कवर करेंगे, लेकिन आज इस वीडियो में हम सिर्फ सबसे पहला फॉर्म Sole Proprietorship क्या होता है उस चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे। तो Sole Proprietorship होता क्या है सबसे पहले तो ये समझो। एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन जहाँ पे सिंगल ओनर पूरे बिजनेस को कंट्रोल कर रहा है और मैनेज कर रहा है। मतलब एक सिंगल ओनर या फिर एक इंडिविजुअल जब बिजनेस को रन करता है, जब पूरे बिजनेस को ओन करता है, मैनेज करता है और कंट्रोल करता है, तो उसे कहा जाता है Sole Proprietorship. मतलब ये जो बिजनेस है ये उसी ओनर का है। सेकेंड थिंग, पूरा मैनेजमेंट वही संभाल रहा है, मतलब सारे फंक्शंस वही मैनेज कर रहा है और कंट्रोल भी पूरा अपने बिजनेस को वही कर रहा है, मतलब अपने बिजनेस से रिलेटेड सारे डिसीजंस वो इंडिविजुअली ले रहा है, तो उसे कहा जाता है Sole Proprietorship. जैसे हमारी लोकेलिटी में बहुत सारी स्मॉल शॉप्स होती हैं जहाँ पे एक सिंगल पर्सन पूरे, अ, मतलब बिजनेस को रन करता है। देखा होगा, अ, लोकेलिटी में हमारी, या फिर ब्यूटी पार्लर हो गया, इस टाइप के कुछ भी अगर स्मॉल बिजनेस होते हैं जहाँ पे एक सिंगल पर्सन पूरे उस बिजनेस को रन करता है, कंट्रोल करता है, तो बस उसे कहा जाता है Sole Proprietorship. सेकेंड थिंग, कुछ भी अगर प्रॉफिट्स होते हैं इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशन में तो वो पूरा प्रॉफिट वो सिंगल ओनर ही रिसीव करता है, मतलब वो प्रॉफिट किसी के साथ share नहीं करता है, क्योंकि अब पूरे बिजनेस को अकेला ही मैनेज कर रहा है तो प्रॉफिट भी वो अकेला ही रिसीव करेगा। और अगर कुछ रिस्क होते हैं या फिर कुछ लॉसेस फेस करने पड़ते हैं इंडिविजुअल को, तो उन लॉसेस को भी वो अकेला ही बेयर करता है, कोई उसे सपोर्ट नहीं करता है। मतलब अगर प्रॉफिट है तो वो भी अकेला ही रिसीव करेगा, अगर कुछ लॉसेज हैं तो अकेला ही बेयर करेगा। तो क्या होता है Sole Proprietorship, आई होप ये आप लोग को समझ आ गया होगा। Sole Proprietorship क्या होता है ये अगर समझ लिया हो तो आप समझते हैं कि इसके features क्या होते हैं, मतलब क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं या फिर क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं Sole Proprietorship की। तो सबसे पहला फीचर है फॉर्मेशन एंड क्लोजर। अब क्या होता है ना, Sole Proprietorship को फॉर्म करना या फिर इस्टेब्लिश करना बहुत ही ईजी होता है। यहाँ पे ज़्यादा लीगल फॉर्मेलिटीज़ की नीड नहीं पड़ती है, जैसे डॉक्यूमेंट्स वगैरह हो गए, ज़्यादा लीगल फॉर्मेलिटीज़ नहीं चाहिए यहाँ पे। किसी किसी केसेस में लाइसेंस की नीड रह सकती है, लेकिन ज़्यादा लीगल फॉर्मेलिटीज़ यहाँ पे नहीं चाहिए। सेकेंड थिंग, ऐसी कोई सेपरेट लॉ नहीं है, मतलब कोई ऐसा कानून नहीं है जो इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशन को गवर्न करे। तो इसका मतलब ये है कि इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशन को फॉर्म करना बहुत ईजी होता है। और बात करें इसके क्लोजर की, तो क्लोज करना भी बहुत ईजी होता है इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशन को। जब भी ट्रेडर या प्रोप्राइटर चाहे, जब भी वो इंटरेस्टेड हो, वो इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशन को क्लोज कर सकता है। तो मतलब फॉर्मेशन और क्लोजर बहुत ही ईजी होता है क्योंकि ज़्यादा लीगल फॉर्मेलिटीज़ की नीड नहीं है और कोई सेपरेट लॉ नहीं होता है जो इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशन को गवर्न करे। तो ये था इसका पहला फीचर। सेकेंड फीचर है लाइबिलिटी। नाउ लाइबिलिटी वो ऑब्लिगेशंस होते हैं जो कि बिजनेस पर्सन को फ्यूचर में पे करने होते हैं, तो उसे कहा जाता है लाइबिलिटी। नाउ लाइबिलिटी की अगर बात करें तो Sole Proprietorship में लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है। मतलब जो सोल प्रोप्राइटर होता है, मतलब वो सिंगल ओनर जो पूरे बिजनेस को रन कर रहा है, उसकी लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है। नाउ अनलिमिटेड लाइबिलिटी का मतलब ये है कि जैसे मैंने बैंक से लोन लिया और मैंने ये बोला कि बैंक, अगर मैं फ्यूचर में बैंक को लोन रीपे नहीं कर पाई तो मैं अपने बिजनेस के एसेट सेल कर दूंगी लोन रीपे करने के लिए। लेकिन अब बिजनेस में भी सफिशिएंट एसेट्स नहीं है कि मैं वो सेल करके बैंक लोन रीपे कर सकूं, तो मैं क्या करूँगी, जो मेरे पर्सनल एसेट्स होंगे, जैसे मेरा घर हो गया, कार हो गई, जो मेरे पर्सनल एसेट्स होंगे या पर्सनल प्रॉपर्टी होगी, उसको सेल कर दूंगी बैंक लोन को रीपे करने के लिए। मतलब जब एक प्रोप्राइटर को अपने बिजनेस डेट्स रीपे करने के लिए या फिर बिजनेस लोन्स रीपे करने के लिए पर्सनल एसेट्स यूज़ करनी पड़े तो उसे कहा जाता है अनलिमिटेड लायबिलिटी। तो Sole Proprietorship में जो सोल प्रोप्राइटर होता है उसकी अनलिमिटेड लायबिलिटी होती है। अगर बिजनेस में सफिशिएंट एसेट्स नहीं होंगे तो उसको अपने पर्सनल एसेट्स भी सेल करने पड़ सकते हैं बिजनेस डेट्स को रीपे करने के लिए। तो ये था इसका सेकेंड फीचर। बात करें अगर थर्ड फीचर की तो वो है sole risk bearer and profit recipient. Now sole risk bearer and profit recipient में ये आता है कि अगर कुछ भी रिस्क फेस करने पड़ते हैं, जैसे बिजनेस सक्सेसफुल नहीं हो पाया और कुछ रिस्क आ जाते हैं, लाइक कुछ भी अगर रिस्क या कुछ भी अनसर्टेनिटीज़ फेस करनी पड़ती हैं, तो वो अकेला ही फेस करेगा। जो सोल प्रोप्राइटर है, क्योंकि आप पूरे बिजनेस को अकेला ही मैनेज कर रहा है, अकेला ही कंट्रोल कर रहा है, किसी की हेल्प नहीं ले रहा है, किसी को इन्वॉल्व नहीं कर रहा है अपने बिजनेस में, तो रिस्क भी उसे अकेले को ही बेयर करने पड़ेंगे। ठीक है, तो रिस्क अगर कुछ भी अनसर्टेनिटीज़ अगर होती हैं तो वो अकेला ही बेयर करेगा। सेकेंड थिंग, अगर कुछ प्रॉफिट्स होते हैं, लाइक अगर बिजनेस सक्सेसफुल हो गया और ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट्स आने लगे तो वो प्रॉफिट भी अकेला ही रिसीव करेगा। जैसे रिस्क अकेला बेयर कर रहा है तो प्रॉफिट भी अकेला ही रिसीव करेगा, किसी के साथ शेयर नहीं करेगा। तो ये था इसका थर्ड फीचर। फोर्थ फीचर है कंट्रोल। नाउ कंट्रोल का मतलब होता है अपने बिजनेस से रिलेटेड डिसीजंस लेना। तो यहाँ पे क्या होता है ना, जो सोल प्रोप्राइटर है वो अकेले ही पूरे बिजनेस को मैनेज कर रहा है, किसी की हेल्प नहीं ले रहा है, किसी को इन्वॉल्व नहीं कर रहा है, तो कंट्रोल भी पूरा उसी का होगा। मतलब अपने बिजनेस से रिलेटेड जो भी डिसीजंस होंगे वो अकेला ही लेगा, किसी मतलब किसी के साथ कंसल्ट नहीं करेगा, किसी के सजेशंस नहीं लेगा, वो अकेला ही पूरे बिजनेस को कंट्रोल करेगा, सारे डिसीजंस अकेला ही लेगा। तो ये था इसका फोर्थ था इसका फोर्थ फीचर।
तो ये फीचर।
बात करें अगर फिफ्थ फीचर की तो वो है no separate entity. Now no separate entity का मतलब है कि लॉ या फिर पब्लिक की नज़रों में फर्म और प्रोप्राइटर इन दोनों को सेम ही कंसिडर किया जाता है, दोनों के बीच में कोई डिस्टिंक्शन नहीं है। जैसे कि एग्जांपल दूं तो हमारी लोकेलिटी में बहुत सारी स्मॉल शॉप्स होती हैं। अब उन स्मॉल शॉप्स को जो भी पर्सन रन करता है, हम उस पर्सन के नाम से ही उन शॉप्स को जानते हैं। जैसे कुछ भी सामान चाहिए होता है तो उस पर्सन के नाम से ऐसा बोलते हैं कि उसकी शॉप पे जा रहे हैं और ये सामान लेने। जैसे मनीष नाम का कोई पर्सन है, अब अगर उसकी शॉप से कुछ भी सामान लेना होगा तो ये कहेंगे कि मनीष की दुकान पे जा रहे हैं ये सामान लेने। मतलब ये है कि शॉप जो है उसको उसके पर्सन के नाम से ही जानते हैं। ये चीज़ आप लोग ने भी नोटिस की होगी, ऐसा ही होता है। मतलब ये है ना कि सोल प्रोप्राइटरशिप में प्रोप्राइटर और फर्म इन दोनों के बीच में कोई भी डिस्टिंक्शन नहीं होता है, ये दोनों सेम ही कंसिडर किए जाते हैं। अब अगर रिलायंस से कुछ लेने जाना होगा तो ये थोड़ी कहेंगे कि अंबानी के यहाँ से कुछ लेने जा रहे हैं, नहीं, रिलायंस को रिलायंस नाम से ही जानते हैं। तो वो क्योंकि एक बड़ा एंटरप्राइज है, लेकिन यहाँ पे हम अभी स्मॉल एंटरप्राइज की बात कर रहे हैं, तो इन दो मतलब फर्म और प्रोप्राइटर के बीच में कोई भी डिस्टिंक्शन नहीं है, दोनों सेम ही कंसिडर किए जाते हैं। तो ये था इसका फिफ्थ फीचर। बात करें अगर सिक्स्थ और लास्ट फीचर की तो वो है lack of business continuity. Now इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशंस लॉन्ग टर्म तक सर्वाइव नहीं कर पाते। ऐसा इसलिए क्योंकि जो रन करता है इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशंस को, मतलब जो सोल प्रोप्राइटर है वो अकेला ही पूरे बिजनेस को मैनेज करता है। तो इससे क्या होता है, अगर उस प्रोप्राइटर को ही कुछ हो गया, जैसे उसकी डेथ हो गई या फिर कुछ भी इंजरी हो गई, तो उसका पूरा इफेक्ट पड़ेगा बिजनेस पे, क्योंकि अब कोई दूसरा या तीसरा इंसान आके उस बिजनेस को रन नहीं कर सकता। उस बिजनेस पे पूरा राइट इस सोल प्रोप्राइटर का ही था। अगर इस सोल प्रोप्राइटर को ही कुछ हो गया तो इसका इफेक्ट पूरा पूरा उस बिजनेस पे पड़ेगा। इससे बिजनेस को कई बार क्लोज भी करना पड़ सकता है। तो इसीलिए बिजनेस जो है वो लॉन्ग टर्म तक कंटिन्यू नहीं रह पाता है, जल्दी क्लोज हो जाता है। मतलब बिजनेस की जो लाइफ साइकिल होती है वो ज़्यादा लॉन्ग नहीं रह पाती है, लॉन्ग टर्म तक बिजनेस सर्वाइव नहीं कर पाता है। तो ये था इसका लास्ट फीचर।
अब बात करते हैं Sole Proprietorship के merits की, मतलब क्या एडवांटेजेस होते हैं। हर चीज़ के कुछ एडवांटेजेस और डिसएडवांटेज होते हैं। तो सबसे पहले हम समझेंगे कि इसके एडवांटेजेस क्या होते हैं। तो सबसे पहला एडवांटेज है quick decision making. Now quick decision making मतलब इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशन में बहुत ही क्विकली डिसीजंस बना लिए जाते हैं। जैसे अगर एक एग्जांपल दूं तो स्कूल्स में एक ग्रुप एक्टिविटी होती है और कुछ एक्टिविटीज़ ऐसे होती हैं जो इंडिविजुअली परफॉर्म करनी रहती है। तो ग्रुप एक्टिविटी में क्या होता है, बहुत सारे स्टूडेंट्स मिलके जो हैं वो एक ग्रुप फॉर्म करते हैं और फिर साथ में मिलके कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं। तो ये चीज़ होता है ना कि वहाँ ज़्यादा टाइम लग जाता है, क्योंकि हर एक का सजेशन लेना, हर एक का ओपिनियन लेना, देन समझाना हर एक एक पर्सन को कि तुम ये काम करो, तुम ये काम करो, तो इसमें क्या होता है ना बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। लेकिन अगर कोई एक्टिविटी इंडिविजुअली परफॉर्म करनी रहती है तो उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, वो बहुत जल्दी काम हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे क्या है ना, ज़्यादा किसी के सजेशंस नहीं लेने, किसी के ओपिनियंस नहीं लेने, अपने हिसाब से काम करना है, जैसे खुद को सुइटेबल लगे वैसे काम करो। सेम चीज़ यहाँ पे भी अप्लाई होती है Sole Proprietorship में भी, क्योंकि एक सिंगल ओनर पूरे बिजनेस को मैनेज कर रहा है, कंट्रोल कर रहा है, तो वो किसी का इंटरफेरेंस वहाँ पे नहीं हो पाता है, मतलब किसी के सजेशंस नहीं लेता वो, किसी के ओपिनियंस नहीं लेता है। तो इसीलिए कहा गया है कि डिसीजंस बहुत ज़्यादा जल्दी यहाँ पे जो ले लिए जाते हैं। सेकेंड थिंग, इस चीज़ से एक बेनिफिट मिलता है कि क्योंकि डिसीजंस बहुत ज़्यादा जल्दी बना लिए जाते हैं इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशन में, तो इससे क्या होता है ना, मार्केट अपॉर्चुनिटीज़ को भी बहुत जल्दी कैप्चर कर लिया जाता है। मतलब कई बार ऐसा होता है बिग एंटरप्राइजेस में डिसीजंस में इतना टाइम लग जाता है, इतना डिले हो जाता है कि जो मार्केट अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं वो ही हाथ से निकल जाती हैं। लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होता है, यहाँ पे इस चीज़ का बेनिफिट मिलता है कि डिसीजंस इतने जल्दी क्विकली बना लिए जाते हैं कि मार्केट अपॉर्चुनिटीज़ को भी बहुत ईजिली कैप्चर कर लिया जाता है। तो ये था इसका सबसे पहला एडवांटेज। सेकेंड एडवांटेज है confidentiality of information. Now confidential का मतलब होता है प्राइवेसी या फिर सीक्रेट्स। अब क्या होता है ना, क्योंकि सोल प्रोप्राइटर सारे डिसीजंस अपने अकॉर्डिंगली लेता है, किसी के साथ सजेशन मतलब किसी के साथ कोई चीज़ सजेस्ट नहीं करता है, कोई ओपिनियन नहीं लेता है किसी का, हर चीज़ वो अपने अकॉर्डिंगली देखता है। तो इससे क्या होता है, बिजनेस से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशंस होती हैं वो बिल्कुल सीक्रेट रहती हैं, मतलब प्राइवेसी बहुत ही अच्छी तरीके से मेंटेन हो पाती है यहाँ पे, क्योंकि सोल प्रोप्राइटर अकेले पूरे बिजनेस को मैनेज कर रहा है तो किसी भी आउटसाइडर को इन्फॉर्मेशन पहुंचती नहीं है, किसी आउटसाइडर को पता ही नहीं चलता है कि बिज़नेस के अंदर किस हिसाब से काम चल रहा है और आगे चल के कितना अपने बिजनेस में सेल्स बढ़ाने वाला है, कितनी ग्रो करने वाला है, ये सारी चीज़ें आउटसाइडर्स को और कॉम्पिटिटर्स को पता ही नहीं चल पाती हैं, जो बहुत अच्छा बेनिफिट है, क्योंकि अगर इन्फॉर्मेशन अच्छे से रिटेन रहेगी बिजनेस के अंदर तो ये एक अच्छा बेनिफिट है, कॉम्पिटिटर्स इस चीज़ का फ़ायदा नहीं उठा पाएंगे। सेकेंड थिंग, लॉ के, क्योंकि यहाँ पे कोई सेपरेट एंटिटी नहीं है, कोई सेपरेट लॉ नहीं है जो इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशन को गवर्न करे, तो पब्लिक के सामने अपने फर्म्स के अकाउंट को भी पब्लिश नहीं करना पड़ता है। तो ये इसका एक सेकेंड बेनिफिट था जो था कॉन्फिडेंशियलिटी ऑफ इंफॉर्मेशन, मतलब जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशंस होती हैं उस वो बहुत ज़्यादा अच्छे से प्राइवेट रहती है, प्राइवेसी बहुत अच्छे से मेंटेन हो पाती है।
बात करें अगर इसके थर्ड मेरिट की तो वो है direct incentive. Now direct incentive में क्या है ना कि जैसे एक बिजनेसमैन या जो भी सोल प्रोप्राइटर है, जितना एफर्ट्स वो लगा रहा है अपने बिजनेस में, अगर उसका बिजनेस सक्सेसफुल होता है और प्रॉफिट्स आते हैं बिजनेस में तो वो पूरा प्रॉफिट उसी के पास जाना है। मतलब जो सोल प्रोप्राइटर है वो अपनी अर्निंग्स को किसी के साथ शेयर नहीं करता है। इससे क्या हो रहा है ना, एफर्ट्स और रिवॉर्ड इन दोनों के बीच में एक डायरेक्ट रिलेशन है। जितना भी वो एफर्ट्स लगा रहा है अपने बिजनेस में, उसका पूरा अर्निंग्स या उसका पूरा रिवॉर्ड इसी को मिलना है, इसे किसी के साथ अपनी अर्निंग्स या प्रॉफिट्स शेयर नहीं करना है। तो इसीलिए कहा गया है कि जो भी इंसेंटिव है वो डायरेक्टली इसी के पास आता है, जिससे इसको एक तरीके का एंकरेजमेंट मिलता है कि ये और ज़्यादा हार्डवर्क करे और ज़्यादा अर्न करे। तो ये था इसका थर्ड मेरिट। बात करें अगर फोर्थ एडवांटेज की तो वो है सेंस ऑफ अकम्प्लिशमेंट। नाउ इसमें क्या है ना कि अगर बिजनेस सक्सेसफुल होता है तो उस बिजनेस के सक्सेस के लिए ये सोल प्रोप्राइटर अकेला ही रिस्पॉन्सिबल होगा। टीम वर्क में तो काम अच्छा होता ही है, लेकिन अगर अकेले से भी काम अच्छी तरह से हो रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग्स हो रही हैं, तो इससे एक तरीके का सोल प्रोप्राइटर को कॉन्फिडेंस मिलेगा कि हाँ, पूरे बिजनेस के सक्सेस के लिए ये अकेला ही रिस्पॉन्सिबल है, इसने अकेले ही पूरे बिजनेस को मैनेज किया है। इसे और ज़्यादा इंकरेजमेंट मिलेगा कि ये और ज़्यादा अच्छे से काम करेगा और ज़्यादा अर्निंग करेगा। तो ये था इसका फोर्थ एडवांटेज। बात करें अगर फिफ्थ मेरिट की या एडवांटेज की तो वो है ease of formation and closure. Now इसमें क्या है ना, इस चीज़ को मतलब इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशन को फॉर्म करना बहुत ही ज़्यादा ईजी होता है, क्योंकि ज़्यादा लीगल फॉर्मेलिटीज़ की ज़रूरत नहीं है। सेकेंड थिंग, लाइसेंस की भी नीड नहीं पड़ती है। किसी किसी केस, केसेस में लाइसेंस की ज़रूरत पड़ सकती है, लेकिन वो भी बहुत ही कम ऐसे केसेस होते हैं, एक्सेप्शनल केसेस होते हैं जहाँ पे लाइसेंस की भी ज़रूरत पड़ती है। लीगल फॉर्मेलिटीज़ ज़्यादा चाहिए नहीं, कोई ऐसा सेपरेट लॉ नहीं है जो इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशन को गवर्न करे या फिर जहाँ से रजिस्ट्रेशन कराना पड़े। तो ओवरऑल फॉर्मेशन जो है इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशन का वो बहुत ज़्यादा ईजी होता है और इसको क्लोज़ करना भी बहुत ईजी होता है। जब भी प्रोप्राइटर इंटरेस्टेड हो वो इसे क्लोज़ भी कर सकता है अपने विल के अकॉर्डिंगली। तो इसका मतलब इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशन को फॉर्म करना और क्लोज़ करना ये दोनों ही बहुत ईजी हैं। तो ये तो हमने समझा कि इसके क्या merits होते हैं, मतलब क्या फ़ायदे होते हैं Sole Proprietorship के। अब बात करें इसके limitations की कि क्या नुकसान होते हैं, क्योंकि हर जगह कुछ एडवांटेजेस होते हैं तो डिसएडवांटेजेस भी होते हैं। तो अगर हम बात करें Sole Proprietorship के limitations की तो सबसे पहला लिमिटेशन है लिमिटेड रिसोर्सेज। अब लिमिटेड रिसोर्सेज में ये है ना कि एक बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की नीड पड़ती है। अब एक सिंगल ओनर कितना इन्वेस्टमेंट लेके आएगा, उसके पास इतनी सेविंग्स तो होगी नहीं कि वो अपने बिजनेस में लगा सके। और अगर वो बैंक के पास भी जाता है लोन लेने तो बैंक्स भी लोन देने में हेसिटेट करती हैं, क्योंकि बैंक्स को भी इस चीज़ का डर लगता है कि इन फ्यूचर इस टाइप का ऑर्गेनाइजेशन अगर सक्सेस नहीं हो पाया तो उनका लोन कौन रीपे करेगा। तो इस वजह से क्या होता है ना, इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशंस को रिसोर्सेज ही नहीं मिल पाती हैं ज़्यादा। रिसोर्सेज में इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशंस लैक कर जाते हैं, जिस वजह से ग्रोथ अच्छी नहीं हो पाती है। ग्रोथ करने में या फिर इनोवेशंस में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ सकती हैं प्रोपराइटर को। तो लिमिटेड रिसोर्सेज वाली प्रॉब्लम्स इसलिए फेस करनी पड़ती हैं क्योंकि एक सिंगल ओनर के पास इतनी सेविंग्स नहीं होती हैं कि वो अपने बिजनेस में इन्वेस्ट कर सके और बैंक्स भी लोन देने में हेसिटेट करती हैं। तो ये था इसका सबसे पहला डिसएडवांटेज। बात करें अगर सेकंड डीमेरिट की या फिर लिमिटेशन की, तो वो है unlimited liability. Now unlimited liability का मतलब क्या होता है वो तो मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ। मतलब अगर अपनी पर्सनल एसेट्स भी यूज़ करनी पड़ रही हैं बिजनेस के लोन्स को रीपे करने के लिए, तो उसे कहा जाता है अनलिमिटेड लाइबिलिटी। तो ये वाली प्रॉब्लम सोल प्रोपराइटर को फेस करनी पड़ती है। जैसे अगर बिजनेस में सफिशिएंट एसेट्स नहीं होंगे तो उस टाइम पे अपने पर्सनल एसेट्स को भी बेचना पड़ सकता है डेट्स या फिर लोन को रीपे करने के लिए, जो कि एक डिसएडवांटेज ही है। इस वजह से क्या होता है ना, जो प्रोपराइटर है वो इसी डर की वजह से, इसी फियर की वजह से इनोवेशंस नहीं कर पाता है, ग्रोथ नहीं कर पाता है अपने बिजनेस में। तो ये था इसका सेकेंड डीमेरिट। थर्ड लिमिटेशन की बात करें तो वो है limited life of business concern. अब वही बात, बिजनेस जो है वो लॉन्ग टर्म तक कंटिन्यू नहीं रह पाता है, क्योंकि अगर सोल प्रोपराइटर को कुछ भी हो गया, कुछ भी इंजरी हो गई, एक्सीडेंट्स हो गए या डेथ हो गई अगर सोल प्रोपराइटर की, तो उस टाइम पे बिजनेस को क्लोज करना पड़ सकता है, क्योंकि बिजनेस में एक सिंगल ओनर काम कर रहा था, वो किसी और को इन्वॉल्व ही नहीं कर रहा है कि चलो उसे कुछ हो गया तो कोई दूसरा इंसान आके उस बिजनेस को रन करे या फिर कंटिन्यू रखे, नहीं, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। तो इस वजह से क्या है ना, बिजनेस लॉन्ग टर्म तक कंटिन्यू नहीं रह पाता है। अगर बिजनेसमैन को कुछ भी होता है तो उसका पूरा इफेक्ट बिजनेस पे ही पड़ना है। तो इसीलिए जो बिजनेस की लाइफ साइकिल होती है वो लिमिटेड होती है, बिजनेस कंटिन्यू नहीं कर पाता है लॉन्ग टर्म तक। तो ये था इसका थर्ड लिमिटेशन। बात करें इसके फोर्थ लिमिटेशन की तो वो है limited managerial ability. Now limited managerial ability के अंदर ये है कि जैसे अब एक सिंगल ओनर हर फील्ड में एक्सपर्ट नहीं हो सकता, मतलब पूरे बिजनेस को भले ही वो मैनेज कर रहा है लेकिन तब भी हर एक्टिविटी को अकेले मैनेज करना इम्पॉसिबल होता है। हर फील्ड में एक्सपर्ट होना, भाई कितना भी कर लो, आखिर एक्सपर्ट्स की सर्विस तो यूज़ करनी पड़ती है, कहाँ कहाँ ध्यान देगा एक सिंगल ओनर भी। तो इसमें क्या है ना, मैनेजेरियल एबिलिटी हर फील्ड में उतनी अच्छी नहीं मिल पाती है, हर फील्ड में क्वालिफाइड होना एक सिंगल पर्सन के लिए पॉसिबल नहीं होता है। और इसमें क्या है ना, लिमिटेड रिसोर्सेज की प्रॉब्लम की वजह से जो सिंगल ओनर है या जो सोल प्रोपराइटर है वो एक्सपर्ट या फिर प्रोफेशनल सर्विसेज भी यूज़ नहीं कर पाता है। तो इस वजह से भी बिजनेस के ग्रोथ में और इनोवेशन में प्रॉब्लम्स आती हैं। इस वजह से भी बिजनेस लॉन्ग टर्म तक ग्रो नहीं कर पाता है, क्योंकि उसके पास लिमिटेड रिसोर्सेज होती हैं जिसकी वजह से वो एक्सपर्ट सर्विसेज यूज़ नहीं कर पाता, और वो खुद भी हर फील्ड में एक्सपर्ट नहीं होगा, हर फील्ड में वो खुद भी एक्सपर्ट नहीं होगा, क्वालिफाइड नहीं होगा कि वो हर फील्ड को बहुत अच्छे से मैनेज कर सके। तो ये था इसका फोर्थ लिमिटेशन।
तो लिमिटेशन से ये कंक्लूजन निकलता है कि Sole Proprietorship जैसे ऑर्गेनाइजेशन को ग्रोथ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं। वो इसलिए क्योंकि लिमिटेड रिसोर्सेज है, एक तो यहाँ पे मैनेजरियल एबिलिटी इतनी अच्छी नहीं होती है, अनलिमिटेड लाइबिलिटी वाली प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं। इन कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से ये जो इस टाइप का ऑर्गेनाइजेशन होता है उसके ग्रोथ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं। लेकिन अगर एक सोल प्रोप्राइटर चाहे अपने बिजनेस को एक्सपांड करने के लिए तो वो उससे कर सकता है। उसके लिए उसे दो चीज़ ध्यान में रखनी पड़ेंगी। या तो वो पेड असिस्टेंट हायर कर ले कि अगर वो कभी काम नहीं कर पा रहा है तो उसके बिहाफ पे वो असिस्टेंट से काम करवा सके। तो अगर वो पेड असिस्टेंट को हायर करता है, मतलब उसे काम निकलवा ले और उसके बदले में उसे सैलरी या वेजेस दे, तो ये भी पॉसिबल है कि वो अपने बिजनेस को ग्रो कर सकता है। या फिर वो एक या एक से ज़्यादा पार्टनर्स को इन्वॉल्व करे अपने बिजनेस में। इससे क्या होगा, वो खुद तो फाइनेंस इन्वेस्ट कर ही रहा है बिजनेस में, प्लस जितने भी पार्टनर्स को वो इन्वॉल्व कर रहा है तो वो पार्टनर्स भी कुछ इन्वेस्टमेंट लेके आएंगे, जिससे बिजनेस को रिसोर्सेज अच्छी मिलेंगी, और रिसोर्सेज अच्छी मिलेंगी तो बिजनेस की ग्रोथ पॉसिबल है और एक्सपर्ट सर्विसेज बहुत ईजिली हायर कर सकते हैं। मतलब बहुत सारी चीज़ें पॉसिबल हो सकती हैं जो पहले पॉसिबल नहीं थी अगर एक सिंगल ओनर अकेला पूरे बिजनेस को मैनेज कर रहा था तो। तो अगर वो पेड असिस्टेंट हायर करता है तो भी बिजनेस की ग्रोथ पॉसिबल है, या फिर अगर वो दो चार पार्टनर्स को इन्वॉल्व करता है तो भी बिजनेस को ग्रो करना या फिर इनोवेशंस करना पॉसिबल हो सकता है। तो ये था Sole Proprietorship क्या होता है, इसके क्या features होते हैं, limitations, एडवांटेजेस, ये सारी चीज़ें हमने इस वीडियो में कवर की। अब अगर बात करें कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की जो कि आ सकते हैं, तो सबसे पहला क्वेश्चन है, which type of organisation profits do not have to be shared and why. मतलब किस टाइप के ऑर्गेनाइजेशन में प्रॉफिट्स नहीं share करना पड़ता और क्यों नहीं share करना पड़ता। तो Sole Proprietorship, क्योंकि Sole Proprietorship में एक सिंगल ओनर काम करता है तो वहाँ पे उसे किसी के साथ भी प्रॉफिट्स नहीं share करना पड़ता। और प्रॉफिट क्यों नहीं share करना पड़ता? क्योंकि वो अपने बिजनेस में किसी को भी इन्वॉल्व नहीं करता है, वो अकेला ही पूरे बिजनेस को मैनेज करता है और कंट्रोल करता है। तो इसीलिए जो भी प्रॉफिट्स है वो अकेला ही रिसीव करता है, किसी के साथ share नहीं करता है। ये था इसका सबसे पहला क्वेश्चन। बात करें अगर सेकंड क्वेश्चन की तो वो है why there is ease in the formation and closure of sole proprietorship. मतलब Sole Proprietorship को फॉर्म करना और क्लोज करना क्यों बहुत ईजी होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि ज़्यादा लीगल फॉर्मेलिटीज़ की नीड नहीं रहती है, यहाँ पे लाइसेंस की भी बहुत ही कम केसेस होते हैं जहाँ पे ज़रूरत रहती है, और कोई सेपरेट लॉ नहीं होता है जो कि इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशन को गवर्न करे। इस वजह से फॉर्म करना और क्लोज करना इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशन को बहुत ही ज़्यादा ईजी होता है। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो एग्जाम्स में आ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। I hope आज का वीडियो आपको समझ आया होगा। अगर कुछ भी डाउट्स हैं तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, और इस चैप्टर के notes की जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके डाउनलोड कर लेना। और अगर अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर दो, share करो वीडियो अगर अच्छा लगा है तो। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।